नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको मैं जगाने आया हूं, एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, एक ऐसा अपडेट है जिसको जानने के बाद यदि आप सो रहे होगे तो फाइनली आज से पढ़ाई शुरू कर दोगे, क्योंकि आज आपको पता चलने वाला है कि आपका जो कंपटीशन का लेवल है वो कुछ यूं बढ़ते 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 इस लेवल पे पहुंच गया है और शायद ऐसे लेवल पे पहुंच गया है कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हो। अभी एक दिन पहले का एक अपडेट है, एक ऑफिशियल डेटा जो न्यूज़ में देखने को मिला, cuet के ऑफिशियल्स ने उसको एक इंटरव्यू के दरमियान बताया कि 2022 में जब cuet पहली बार इंप्लीमेंट हुआ तो जो यूनिवर्सिटीज़ की संख्या रही है, मीन समझ रहे हो ना, यूनिवर्सिटीज़ cuet में जो ऐड हुई हैं उनकी जो संख्या रही है वो रही है 90, यानी लगभग 90 यूनिवर्सिटीज़ जो हैं 2022 में cuet के अंतर्गत जोड़ी गई, जिसमें आप लोगों ने एडमिशन लिया। अभी ये जो नंबर्स है यूनिवर्सिटीज का cuet 2023 में ऐड होने का, दुगने से भी ज़्यादा हो चुके हैं, 206। अभी भी खिड़की खुली हुई है, रास्ता खुला हुआ है। देश के कोई भी प्राइवेट या स्टेट यूनिवर्सिटीज चाहें तो वो अभी भी इसमें अपना रजिस्ट्रेशन करा के ऐड हो सकते हैं। यूनिवर्सिटीज का ऐड होना, बच्चों के एप्लीकेशन फॉर्म बढ़ना और ऐसे में जो आपका कंपटीशन लेवल है वो डेफिनेटली जो है वो बहुत बढ़ जाएगा। कैसे बढ़ेगा इस पे भी चर्चा कर लेते हैं, लेकिन एक बार मैं फिर से आपको डेटा रिमाइंड करा रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। आपके cuet 2023 में अभी लगभग 206 यूनिवर्सिटी ऐड हो चुकी हैं और ये अभी सिलसिला जारी है, चूंकि आपके फॉर्म भी भरे जा रहे हैं और यूनिवर्सिटीज भी अपने फॉर्म भर रहे हैं cuet के पोर्टल पे। लगभग 44 सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि कंपलसरी थी तो वो तो जुड़ गई, 33 हमारे यहाँ देश के स्टेट यूनिवर्सिटी ने रजिस्ट्रेशन कराया है और बाकी के बहुत सारे एफिलिएट या डीम्ड और प्राइवेट कॉलेजेस ने cuet के 2023 में अपना रजिस्ट्रेशन कराया है। ऐसे में जो एक अभी तक प्लानिंग की गई है, it means कि जो हमारे यूजीसी के चेयरमैन एमजे कुमार जी का जो आइडिया है, कहना है कि लगभग हमारे यहाँ 15 लाख से ज़्यादा जो रजिस्ट्रेशन हैं होने की उम्मीद है। लास्ट टाइम का जो रजिस्ट्रेशन हुआ था 15,90,000 था। खैर पेपर देने वालों की संख्या कई लाख पीछे था, वो था 9 लाख। इस बार मुझे लग रहा है कि अवेयरनेस बहुत अच्छी है, यूट्यूब चैनल से इतने अच्छे अच्छे वीडियोज आपको देखने को मिल रहे हैं, तो ऐसे में जहां तक मेरा आइडिया है कि ये जो अब्सेंट वाला रेशियो है ये कम हो जाएगा। It means कि अब ऐसा नहीं है कि 15 लाख फॉर्म भरेंगे और उसका अब्सेंट होके वो लोग 9 लाख पहुंच जाएंगे, बहुत होगा तो एक डेढ़ लाख के आसपास ही अब्सेंट होने की उम्मीद रहेगी। बाकी बच्चे जो हैं वो पेपर देने जरूर जाएंगे। अब लेवल क्यों बढ़ेगा इसको समझ लेते हैं। लेवल इसलिए बढ़ेगा चूंकि एक पर्टिकुलर सिलेबस को फॉलो करके आप कई सारे यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हो। तो जाहिर सी बात है कि बच्चा जो है, अब आप अपने आप को ही देखना कि ऐसा नहीं है कि आप झारखंड के रहने वाले हो तो आप झारखंड के किसी पर्टिकुलर स्टेट या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को ही आप फॉर्म भरोगे। आप सोच रहे होगे BHU भी डाल देते हैं, सेम सिलेबस है, इलाहाबाद भी डाल देते हैं, अच्छा एक काम करते हैं DU भी डाल देते हैं। समझ लो मेरी बात। तो यही मैं कहना चाह रहा हूँ भाई कि एक बच्चा जो कि पहले बहुत फोकस्ड रहता था, जिसके पास एक कंडीशन होते थे कि मेरे बगल में एक कॉलेज है, इसका फॉर्म भर देंगे, मेरा हो जाएगा। लेकिन अब CUET में जब ऐसा ऑप्शन है कि एक पर्टिकुलर सिलेबस को फॉलो करोगे, वही लैंग्वेज, वही जीटी, वही डोमेन दे के आपको DU में जाने का मौका मिल रहा है, BHU में, इलाहाबाद में, JMI में, AMU में, तो क्यों नहीं आप चूज करोगे, क्यों नहीं आपके चॉइसेस बढ़ेंगी? जब चॉइसेस बढ़ेंगी, बच्चा लास्ट में जब थोड़ा हड़बड़ आएगा, जब उसको आपका फोकस यूनिवर्सिटी नहीं मिलेगा, किसी वजह से उसमें वो पीछे हटने लगेगा, उसके मार्क्स कम हो जाएंगे, तो ऐसे में ना चाहते हुए बाकी यूनिवर्सिटीज में भी वो हाथ पांव मारेगा। तो जो एक फिक्स होता था कि हाँ कट ऑफ हाई आएगा, मेरिट इस तरीके से बनेगी, उसमें चेंजेस देखने को मिलने वाला है। सो फाइनली इस वीडियो का जो मेन मुद्दा है, जो मेन एम है, वो क्या है, जस्ट आपको जगाना कि आप प्लीज अब खुद को कर लो दुरुस्त, ठीक है, और अपने को कर लो थोड़ा सजग, पढ़ने में मन लगाओ, अभी भी वक्त है। अगर आप अपनी तैयारी अच्छे से कर लोगे, मार्क्स आपके अच्छे रहेंगे, तो जाहिर सी बात है कि आपके चॉइसेस की यूनिवर्सिटी आपको मिल जाएगी। आपको लास्ट ईयर का एक बार फिर से कट ऑफ एनालिसिस समझा देता हूं। लगभग नाइनटीन थाउजेंड के आसपास हंड्रेड परसेंटाइल वाले बच्चों की संख्या रही है एक पर्टिकुलर इंग्लिश सब्जेक्ट्स में। ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जिसमें बीएफए में BHU में एडमिशन लिए, डोमेन में पूरा पूरा मार्क्स था उनका, ऐसे बच्चे भी रहे। आप सोचो कि जब पूरा पूरा मार्क्स आ जाएगा तो किसको एडमिशन देंगे लोग भाई, आपके पैरेलल तो कई सारे सेम मार्क्स बच्चे खड़े रहेंगे ना फिर। लेकिन आ, पढ़ाई पे मन लगाओ आप लोग, पर्टिकुलर सिलेबस जो भी रिकमेंडेड है उसे पढ़ो। और BHU Pathshala पे कोर्स रन कर रहा है, ऑफर प्राइस है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट। आप अगर चाहो तो जीटी, अपने लैंग्वेज, अपने डोमेन की प्रिपरेशन BHU Pathshala पे कर सकते हो। और हाँ, पीजी के बच्चे भी थोड़ा सा जाएं, उनके लिए भी कंपटीशन का लेवल लगभग ठीक ठाक होने वाला है। सो प्लीज़ आप भी BHU Pathshala पर ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे यहाँ कोर्स रन कर रहा है। मुस्कुराते रहें, BHU Pathshala देखते रहें और बहुत सारी शुभकामनाएं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को आप लोग अपने स्कूल फ्रेंड्स जो भी आपके ग्रुप्स हैं उसमें शेयर करोगे और BHU Pathshala रिकमेंड करोगे। बहुत जल्द हमारे यहाँ लाइव भी स्टार्ट हो गया है शाम में, आप उसको ज्वाइन करिए और बहुत सारी क्लासेस देखिए, ठीक है। मुस्कुराते रहें, हर हर महादेव। बहुत।